फ्रेंड्स, मैं हूं माने, welcome to movie Shuvie. करते हैं आपस में पॉजिटिव सा नमस्कार। क्रिस्टोफर नोलन को सब जानते होंगे, लेकिन उनके भाई है जोनाथन नोलन, उन्होंने भी बड़ी अच्छी उपलब्धियां कर रखी हैं जीवन के अंदर। ज़्यादातर पता नहीं होगा, लेकिन जिनको पता है उनको पता है। वो वेस्ट वर्ल्ड नाम की उन्होंने एक क्लासिक सीरीज़ निकाली थी जो आजकल जियो सिनेमा में आपको मिलेगी, एच बी ओरिजिनल है। बड़ी मज़ेदार सीरीज़ है और जिस तरीके से उन्होंने वेस्टर्न वर्ल्ड को और साईफाई को एकदम ओन कर लिया, इतना मज़ेदार है कि वो एकदम एडिक्टिव हो जाती है। और कुछ सीरीज़ आपको देखते देखते ऐसा लगता है ना यार इनको ख़त्म नहीं होना चाहिए, वैसी सीरीज़ है। और Fallout भी ऑलमोस्ट उसी जोन के अंदर जाती है, क्योंकि यहाँ पर भी आपको थोड़ा सा वेस्टर्न वर्ल्ड, थोड़ा सा पोस्ट अपोकलिप्टिक वर्ल्ड इस तरीके से दिखाया जाता है कि आप उसके अंदर पूरा का पूरा घुस जाते हैं, जहाँ पर आपको बहुत ही नॉस्टैल्जिक तरीके के कुछ अंडरग्राउंड में रहते हुए लोग दिखेंगे जो अपनी दुनिया में खुश हैं, थोड़े से प्रिविलेज्ड होते हैं किसी ज़माने में, लेकिन बम शम फटने के बाद वो धरती के नीचे चले जाते हैं और वॉल्ट्स में रहना शुरू कर देते हैं। और वहाँ पर आपको एक लड़की की कहानी दिखेगी जो बाहर आके बेसिकली अपने फादर को ढूंढना चाहती है। क्यों ढूंढना चाहती है, कहाँ चले गए उसके फादर, और वो सब कहानी तो आपको देखो इस सीरीज़ के अंदर देखनी पड़ेगी। लेकिन जैसे वो बाहर आएगी वहाँ पर उसको और कैरेक्टर्स जैसे कि मैक्स हो गया, घूल जो आपने ट्रेलर में भी देखा होगा, जो थोड़ा सा स्केलेटन टाइप का कैरेक्टर है वो मिलेगा। ये सब लोग कुछ ना कुछ आंसर्स ढूंढ रहे हैं और ये आंसर्स क्या ढूंढ रहे हैं, किनको ढूंढ रहे हैं, ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। और एक कैसे ये वर्ल्ड जो नीचे है उसका सेटअप और बाहर का जो सेटअप है वो बहुत ही मेस्मराइजिंग लगेगा। जो गाने हैं, जो नीचे का वर्ल्ड है वो आज से 200 साल पहले में क्यों घुमा सा है और क्यों इवॉल्व नहीं किया, लेकिन टेक्नोलॉजी में इवॉल्व किया है, उसकी जो रीजनिंग है वो काफ़ी अच्छे से दी गई है। स्टार्टिंग फ्रॉम पुराने थर्टीज़ के, नाइनटीन फोर्टीज़ के इतने इतने पुराने पुराने गाने, पुराने पुराने सेटअप। इनफैक्ट आप ध्यान से नोटिस करोगे तो अगर रेफ्रिजरेटर भी पड़ा हुआ है तो हालांकि साइंस इवॉल्व करेंगी, लेकिन जो उसमें लिखने का स्टाइल है, जैसे वेस्पा का होता था ना, बड़ा ही कर्व कर्वी स्टाइल के अंदर इंग्लिश लिखी हुई है, वैसे तरीके से लिखा हुआ आएगा, तो आपको काफ़ी ज़्यादा पुरानी यादें जो हैं वो ताज़ा हो जाएंगी। ये सीरीज़ उसी तरीके की सीरीज़ है जैसे कि वेस्ट वर्ल्ड है। यहाँ पर कुछ बहुत पावरफुल लोग हैं, कुछ लेस पावरफुल लोग हैं। आपको ह्यूमन साइकोलॉजी और सोशल इकोनॉमिक्स उसके बारे में भी यहाँ पर जानने को मिलेगा। ह्यूमर भी काफ़ी अच्छा खासा, जो वेस्ट वर्ल्ड में इतना नहीं था, यहाँ पर आपको ठीक ठाक दिखेगा। और जो मेन लेडी है उसका जो कैरेक्टर है उसका भी आपके अंदर मतलब ठीक ठाक से इंटरेस्ट जनरेट हो जाएगा। अब जो चीज़ मुझे यहाँ पर मिसिंग लगती है कि जो रेस अगेंस्ट टाइम होती है, जिस मुद्दे के ऊपर पर आप होते हैं, चाहे वो गोल का कैरेक्टर हो, चाहे मैक्स का कैरेक्टर हो जो अपनी आइडेंटिटी ढूंढने में निकला हुआ है, और चाहे वो इस गर्ल का आ, मुद्दा हो अपने फादर को ढूंढने का, ये कहीं ना कहीं और इतनी सारी चीज़ें हो रही थी जिसके अंदर ये घूम सा जाता है। और क्योंकि ये घूम सा जाता है, आपको ऐसा लगता है कि यार ये मेन मुद्दे पे वापस आओ, जिसकी वजह से ये जो एक एक घंटे के लंबे एपिसोड हैं ये आपको थोड़े से स्ट्रेच लगने लग जाते हैं और आपका मन करता है कि वन पॉइंट फाइव एक्स या सेवन एक्स के ऊपर, सेवन फाइव एक्स पे तो मैं देख लूँ, तो वो थोड़ा सा इसके अंदर पंगा है। बट जिनको ये एक ही दिन में नहीं ख़त्म करनी है और इसको एक as a T V serial type देखना है जहाँ पर आप कैरेक्टर्स के अंदर इन्वेस्ट हो पाओ, उनकी मनोदशा समझ पाओ, तो मेरे ख्याल से उनको एक एक दो दो एपिसोड करके आगे बढ़ना चाहिए और उनके लिए ठीक ठाक सा वॉच होगा, कुछ ना कुछ नया ही होगा और स्पेसिफिकली जो वर्ल्ड बिल्डिंग है वो काफ़ी अच्छी है। अब इसके डायरेक्शन की भी यहाँ पर बात कर लेते हैं। I think director का विजन जो है वो यहाँ पर बहुत अच्छे तरीके से ट्रांसलेट हुआ है कि आपको हर कैरेक्टर को बैक स्टोरी कैसे देनी है और बैक स्टोरी के अंदर भी बैक स्टोरीज हैं ताकि कुछ ना कुछ सीक्रेसी है जो धीरे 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 करके आउट होते रहती है जो उनसे संबंधित लोग हैं। तो ये सारा चीज़ आपको यहाँ पर अच्छी लगेगी। दूसरा जो सेटअप का जो विजन उन्होंने रखा हुआ है कि नीचे वाला वर्ल्ड और ऊपर वाला वर्ल्ड और साईफाई जोन और एक बिल्कुल ही प्रिमिटिव कैसी कह लीजिए या फिर the bygone era जो उन्होंने बनाया हुआ है नाइन्टीज़ का, अर्ली नाइन्टीज़ का, वो जो एरा है वो बहुत क्लियरली डिफाइंड है और किस तरीके से लोग बिहेव करेंगे वो बहुत क्लियरली डिफाइंड है। तो आपको बहुत अलग अलग तरीके के, जैसे कहते हैं ना पुराने ज़माने में कबीले होते हैं, उस तरीके की आपको फीलिंग आएगी कि ट्राइब्स हैं अलग अलग और बहुत क्लियर आइडेंटिफायर हैं इन ट्राइब्स के कि ये इस तरीके की यूनिफॉर्म पहनते हैं, ये इस तरीके के कपड़े पहनते हैं, ये नॉर्मल हमारे जैसे दिखते हैं, ये रोबोट्स हैं, रोबोट का मतलब क्या है, इसकी क्या लिमिटेशन है, ये सब चीज़ें बहुत अच्छे तरीके से डिफाइन करी गई हैं। तो कहने का मतलब ये है कि कैरेक्टर डेवलपमेंट भी डायरेक्टर साहब ने ध्यान दिया है। जिसके ऊपर थोड़ा ध्यान नहीं दिया गया वो है कैंची चलाना। तो डायरेक्टर साहब को तो काम होता है क्योंकि वो क्रिएटिव भावनाओं में बह जाते हैं कि भाई शूट करते चले जाओ चले जाओ चले जाओ, मेरे को बड़ा मज़ा आ रहा है। <laughs> तो जो एडिटर होता है वो बैठता है कि भाई कहीं पर अगर बोरियत महसूस हो रही है तो कैंची चला दो, तो थोड़ी कैंची कम चलिए, which is okay if it is a web series. अगर मूवी होती तो इस मामले में ज़्यादा हम क्रिटिकल हो जाते हैं। मेरा movie Shuvie score for this nice setup, V F X बहुत अच्छे हैं, जिस तरीके से यहाँ पर स्टोरी को आगे लेके जाया जाता है, जो पर्पस है वो अच्छा है। अभी ख़त्म भी नहीं हुई है story. I will give four out of five stars. Bye bye.